प्यारे बच्चों, आज की क्लास में आप सबका स्वागत है। पिछले क्लास से, पिछले टर्म से हम लोग जो है सूरदास के पद की व्याख्या पढ़ रहे थे। दो क्लास हम लोगों ने पढ़ा है और मुझे ये विश्वास है, मुझे ये विश्वास है कि आप लोगों को वो समझ में आया होगा जो हाँ जो हमने आपको पढ़ाया है, कहीं पे किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो रही होगी। और अगर हो रही है तो उस प्रॉब्लम को बताना आपकी ज़िम्मेदारी है, आपका दायित्व है कि सर यहाँ पे हमें प्रॉब्लम हो रही है, ये बातें हमें समझ में नहीं आ रही हैं, ये कठिनाई हो रही है, तो उस कठिनाई को हम लोग दूर करने की भरसक कोशिश करेंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे। आपकी कोई भी समस्या जो है नहीं बचेगी। इसी उद्देश्य से हम लोगों ने आपको अपने साथ जो है जोड़ा है और एक दृढ़ निश्चय किया है कि आपको अच्छे से अच्छा पढ़ाना बताना <clears throat> वो हमारी जिम्मेदारी है, हमारा दायित्व है और उससे हम कभी भी अलग नहीं हो सकते हैं। चलते हैं फिर आज की क्लास में आपका स्वागत करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये पद है आज का। <clears throat> क्लास को बेटा शेयर कर दिया करिए, क्लास को अपने दोस्तों के पास, अपने मित्रों के पास शेयर कर दिया करिए। कारण ये है कि आप लोग बहुत दिन में, बहुत दिनों में आपने खुद ही देखा है पिछले क्लास में कि बहुत से बच्चे होते हैं जब लगभग आधी क्लास हो जाती है या क्लास ख़त्म होने वाली होती है और तब आते हैं, फिर कहते हैं कि मैं लेट हो गया, मुझे पता नहीं था। इस तरह की जब वो बातें बोलने लगते हैं तो एक ये लगता है कि देखो शायद पता पहले से चल जाता अगर इनका कोई दोस्त, मित्र, यार, इनका साथी संगी ये बात भेज दे, पता हो जाती, किसी ने लिंक भेज दिया होता, सूचना दे दी होती तो शायद ये पूरी तरह से पढ़ लेते। और जो पीछे हो जाता है बेटा वो पीछे ही रहता है, ऐसा नहीं है, जो पीछे हो जाता है वो पीछे ही रहता है। इसलिए क्या करना है, समय का भी ध्यान रखना है और अपने साथियों का भी ध्यान रखना है। <clears throat> चलते हैं अब आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। ठीक है, शुरू करें? चलिए ठीक है।
कि सखीरी सखीरी मुरली ली जय चोरी, सखीरी मुरली ली जय चोरी। और जिन गोपाल कीन्हे अपने बसो, जिन गोपाल कीन्हे अपने बसो, प्रीत सबन की तोरी, प्रीत सबन की तोरी। छिनैक घर भीतर निसिवासर, छिनैक घर भीतर निसिवासर, धरत न कबहूँ छोरी, धरत न कबहूँ छोरी। कबहूँ कर कबहूँ अधरन कटी, कबहूँ कर कबहूँ अधरन कटी, कबहूँ खो सत जोरी, कबहूँ खो सत जोरी। ना जानो कछु मेल मोहिनी, ना जानो कछु मेल मोहिनी, राखे अंग अंग भोरी, राखे अंग अंग भोरी। सूरदास प्रभु कौ मन सजनी, सूरदास प्रभु कौ मन सजनी, बंधो राग की डोरी, बंधो राग की डोरी। उद्धव मोहि ब्रज बिसरत नाही, उद्धव मोहि ब्रज बिसरत नाही। वृंदावन गोकुल बन उपवन, वृंदावन गोकुल बन उपवन, सघन कुंज की छाही, सघन कुंज की छाही। प्रात समय माता जसुमती अरु, प्रात समय माता जसुमती अरु, नंद देख सुख पावत, नंद देख सुख पावत। माखन रोटी दही सजायो, माखन रोटी दहो सजायो, अतहित साथ खवावत, अतहित साथ खवावत।
गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, सब दिन हसत सिरात, सब दिन हसत सिरात। सूरदास धनी धनी ब्रजवासी, सूरदास धनी धनी ब्रजवासी, जिन सौहिद जदुतात, जिन सौहित जदुतात, जिन सौहित जदुतात। उद्धव मन न भय दस बीस, उद्धव मन न भय दस बीस, एक हुतो सो गयो श्याम संग, एक हुतो सो गयो श्याम संग, को अवराधय ईश, को अवराधय ईश। इंद्रिय शिथिल भई के सब बिनु, इंद्रिय शिथिल भई के सब बिनु, सकल जोग के ईश। सक सकल ज्यों देही बिनु शीस। आशा लाग रहति त्वनु श्वासा, आशा लाग रहति तन श्वासा, जीवहि कोटि बरीस, जीवहि कोटि बरीस। तुम तो सखा श्याम सुंदर कै, तुम तो सखा श्याम सुंदर के, सकल जोग के ईस, सकल जोग के ईस। सूर हमारे नंद नंदन बिनु, सूर हमारे नंद नंदन बिनु, और नहीं जगदीश, और नहीं जगदीश। उद्धव मन न भय दस बीस, उद्धव मन न भय दस बीस। चलिए भाई, अब हम आप अर्थ की बात करते हैं। अभी तक तो चलिए कह रहे हैं कह रहे हैं कि गोपिकाएं कहती हैं, और गोपिकाओं की समस्या ये है भाई, जब कोई ना कोई समस्या होती है तब एक दूसरे से लोग चर्चा करते हैं, सुख और दुख दोनों ही परिस्थितियों में, कि भाई चलो इस समस्या का समाधान कैसे करें। तो गोपिकाओं के सामने भी एक समस्या आ गई है, एक प्रॉब्लम आ गई है।
बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आ गई है कि आज तक कृष्ण जो है, आज तक श्री कृष्ण जो है, जिन गोपिकाओं से प्रेम करते थे, जिन गोपिकाओं से प्रेम करते थे, चाहते थे, घूमते थे, टहलते थे ना, आज क्या हो गया है? आज उन्होंने गोपिकाओं से अपने आप को अलग जैसे कर लिया है ना, अलग जैसे कर लिया। अलग तो नहीं है, क्योंकि जो प्रेम है वो आत्मा परमात्मा का होता है, वो अलग तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन फिर भी ये अनुभूति उनको हो रही है। कह रहे हैं तो और उसके उसके कृष्ण और राधा, कृष्ण और गोपिकाओं के बीच में जो ये दूरी थोड़ी सी दिख रही है, ये जो दूरी की स्थिति बन गई है, थोड़ा सा अंतराल दिख रहा है, गोपिकाएं उस अंतराल अंतराल का कारण जो है ये बांसुरी को मानती हैं। क्यों? कि दिन भर बांसुरी के लिए कृष्ण जो है क्या करते हैं, उसी को बजाते रहते हैं और उसी में पूरा टाइम चला जाता है, और क्या होता है, हमारी तरफ उनका ध्यान ही नहीं आता है। तो क्या कह रहे हैं कि सखरी मुरली लीजे चोरी, तो उसका एक उपाय उन्होंने कहा कि हे सखियों, हे सखियों, अगर उनकी बांसुरी को हम चोरी कर लें, चुरा लें, तब क्या हो जाएगा? जब बांसुरी ही नहीं रहेगी तो बांसुरी क्या बजाएंगी? जो बांसुरी ही नहीं रहेंगी तो बांसुरी क्या बजाएंगे? इसमें एक प्रकार से ईर्ष्या का भाव भी दिखाई देता है। <coughs> इसमें एक प्रकार से ईर्ष्या का भाव दिखाई देता है। क्यों भाई? अगर वो जैसे कह दिया कि बांसुरी कोई चोरी करना है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है, कोई ना कोई बात होती है, कोई ना कोई रहस्य होता है, तभी किसी कार्य को कोई करना या करने की योजना बनाता है, करता है या करने की योजना बनाता है, सोचता है कि चलो भाई ये हमारे लिए समस्या उत्पन्न कर रहा है, हमारे हमारे जीवन में कठिनाई ला रहा है, तो इसलिए क्या करना है, इसलिए हमें भी कुछ करना होगा। तो गोपिकाओं ने कहा कि भैया इस इस बांसुरी को हम चुरा लें, क्योंकि जिन कुपाल कीन्हे अपने बस। गोपाल माने क्या होता है भाई? गाय का पालन करने वाले, अर्थात श्री कृष्ण। भैया जो गाय का पालन कर सकते हैं वो क्या है, क्या हमारा पालन नहीं कर सकते हैं? उनके अधीन तो हम भी हैं। हमारा भी पालन पोषण करने की जिम्मेदारी श्री कृष्ण की है, क्योंकि क्योंकि हम उनकी प्रेमिकाएं हैं। हमारे खाने पीने रहने और हर प्रकार के हर प्रकार की सुख सुविधा का ध्यान रखना और सुख सुविधा प्रदान करना ये कृष्ण की ज़िम्मेदारी है। क्यों? क्योंकि वो हमारे प्रियतम हैं, वो हमारे पति हैं, स्वामी हैं, हमारे इष्ट हैं। इसलिए कह रहा है कि छिन एक जिन गोपाल कीन्हे अपने बस, जिस बांसुरी ने, जिस बांसुरी ने क्या कर दिया है, गोपाल को श्री कृष्ण के अपने, श्री कृष्ण को अपने अधीन कर लिया है और हम सबके प्रेम को दरकिनार कर दिया है, अलग कर दिया है। हमारे प्रेम को प्रीति स्तबन की तोरी, तोरी माने प्रीति के जो बंधन थे उन बंधनों को समाप्त कर दिया है उस बांसुरी ने। <clears throat> एक बात और यहां मैं कहना चाहता हूं, बताना चाहता हूं कि बांसुरी किसकी है भैया? बांस की है। बांसुरी किसकी है? बांस की है। और ये कैसी है? निर्जीव है। ये निर्जीव है तो निर्जीव के प्रेम से, निर्जीव के प्रेम से सजीव के मन में जो ईर्षा का भाव उत्पन्न हो रहा है वो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बांसुरी कैसे कृष्ण को इतना परबस कर सकती है, कितना कृष्ण पर कैसा इतना अधिकार कर सकती है, ये असंभव है। लेकिन फिर भी गोपियों की मनोदशा है, क्योंकि प्रेम में कुछ भी कर जाएंगे, कुछ भी सोच जाएंगे, उसकी कोई सीमा नहीं होती है। इसलिए गोपिकाओं के मन में इस प्रकार के भाव उत्पन्न होना कोई बहुत विशेष बात नहीं है, क्योंकि प्रेमी जो है ना पागल होता है। प्रेमी जो होता है वो पागल होता है, उसकी बुद्धि काम नहीं करती है, कभी भी असंभव कार्य को कर जाता है। जैसे बात कर लेते हैं तुलसीदास की, रात में नदी में कूद गए, यमुना नदी में कूद करके चले गए अपने पत्नी से मिलने। अब प्रेम में लोग क्या करते हैं, नदी में छलांग लगा देते हैं। क्या करते हैं? क्यों? क्योंकि प्रेम, प्रेमी के हृदय में उस समय पागलपन सवार रहता है, उसकी बुद्धि काम नहीं करती है, वो भावनाओं के वशीभूत होकर के कोई भी गलत सलत स्टेप उठा लेता है। यही कारण है। तो कह रहे हैं <coughs> जिन गोपाल कीन्हे अपने बस प्रीति सबन की तोरी, उस बांसुरी ने <coughs> श्री कृष्ण को अपने अधीन कर लिया है और हम लोगों के प्रेम को क्या कर दिया है, दरकिनार कर दिया है, अलग कर दिया है।
छिन एक घर भीतर निशिवासर। अब कहते हैं कि भाई हम चोरी तो कर लें, दूसरी सखी कहती है कि चलो बांसुरी तो चुरा लें, लेकिन मौका तो मिलना चाहिए चोरी करने का। चोरी तो करने की योजना बना रहे हैं, चोरी कर भी लें, लेकिन चोरी करने का मौका तो मिलना चाहिए, कब हम चोरी करें? क्योंकि छिन एक घर भीतर, एक क्षण में उस बांसुरी को घर में रखते हैं और एक क्षण में अपने पास रखते हैं। छिन एक घर भीतर, कभी घर में रख, घर के अंदर रखते हैं और क्या करते हैं, निशिवासर रात दिन धरत न कबहू छोरी, उसको अपने से कभी अलग ही नहीं करते हैं। अब अलग ही नहीं करते हैं कहने का मतलब कि कहने का मतलब ये है कि भाई हम तो चाहते हैं, जानते हैं कि बांसुरी चुराना एक समाधान है, लेकिन वो कार्य करेगा कौन? मैं एक कहानी बचपन में पढ़ा था कि बिल्ली के गले में एक चूहों ने सभा की कि बिल्ली के गले में अगर घंटी बांध दे तो बिल्ली जब आएगी टन टन घंटी बजेगी, हम लोग भाग जाएंगे, हमारे ऊपर कोई आफत आने वाली नहीं है। इस तरह की योजना थी। लेकिन हुआ क्या, एक बूढ़े चूहे ने कहा कि भाई बात तो सही कह रहे हो, योजना तो अच्छी है, ऐसा किया जा सकता है, लेकिन समस्या ये है कि कौन करेगा, कौन करेगा। हम लोग तो पहले से जानते थे ये उपाय, लेकिन समस्या ये है कि बिल्ली के गले में घंटी बांधेगा कौन। बात ये हो गया, जो बांधने जाएगा उसका समापन हो जाएगा तो घंटी भी नहीं बनेगी, कोई मतलब नहीं इस प्रकार से निरर्थक बातों निरर्थक बातों के विषय में सोचने के लिए। तो क्या कह रहे हैं कि भाई गोपिकाएं भी कह रही हैं कि चोरी तो कर लें। एक पुरानी सखी रही होगी, अनुभवी सखी रही होगी, उसने बताया कि चोरी तो कर लें, लेकिन समस्या यह है कि वो बांसुरी को रखते ही नहीं है, और रखते हैं तो किसी पर विश्वास नहीं करते हैं, कभी कमर कमर में खोसे रहते हैं ना, कबहू कमर में बांधे रहते हैं, कभी क्या करते हैं रखते नहीं हैं, कहते कबहू कर, कभी हाथों में लिए रहते हैं, कबहू अधरा नहीं, कभी बजाते रहते हैं, कट कबहू खोसत जोर, कभी क्या करते हैं कमर में पिस्टल जैसे खोसे रहते हैं, कैसे ले लोगे, कैसे छीन कैसे छीन लोगे, कैसे चोरी कर लोगे। अर्थात जो ये योजना बना रहे हो ना कि सखरी मुरली ले जाए चोर, ये कार्य सिद्ध होने वाला नहीं है। ना जानो कछु मेन मोहनी, पता नहीं इस बांसुरी ने <clears throat> पता नहीं इस बांसुरी ने कृष्ण के ऊपर कैसा मोहनी मंत्र चलाया है, कैसा उनको अपने अधीन कर ली है कि बांसुरी के बिना कृष्ण एक पल भी रहना नहीं चाहते हैं। उनके ऊपर प्रभाव कर लिया है। प्रभाव कर लेना का मतलब उसको अपने अधीन कर लिया है। बांसुरी ने कृष्ण को अधीन कर लिया है, निर्जीव ने सजीव को अधीन कर लिया है। मेरी बात ये समझ में नहीं आती है और इसलिए समझ में नहीं आती है कि गोपिकाओं वियोग में वियोग में है और वियोग की दशा में ऐसे ऊटपटांग बातें निकलती ही रहती हैं। जब कोई रोता रहता है, चिल्लाता रहता है, भावावेश में आता है तो क्या बोलता है उसका, उसको समझ में नहीं आता है। जैसे मद में होता है, मद माने नशे में होता है, बोली गई बातों का कोई मतलब नहीं होता है। फिर क्या करें, राखे अंग अंग भोरी, और उस बांसुरी ने इतना ही नहीं, उस बांसुरी ने इतना ही नहीं, राखे अंग अंग भोरी, उनके प्रत्येक अंग पर अपना अधिकार कर लिया है। प्रत्येक बांसुरी ने क्या कर लिया है, अंग अंग पर नियंत्रण कर लिया है। ऐसा नहीं कि चलो भाई बांसुरी है, ओठों पर सजी हुई है, कम से कम हृदय पर ही हमारी आकृति हो, कम से कम हमारी तरफ देखें ही। लेकिन गोपिकाएं करें नहीं, अंग अंग पर आंख, नाक, कान, जो भी इंद्रियां हैं, संपूर्ण इंद्रियों पर <clears throat> संपूर्ण इंद्रियों पर क्या कर लिया है, उस बांसुरी ने ही अधिकार कर लिया है। और कहते हैं सूरदास प्रभु कौ मन सजनी बंधो राग की डोर। सूरदास जी कहते हैं कि वो जो प्रेम का बंधन है, श्री कृष्ण के प्रेम का बंधन है, अब वो क्या हो गया है, गोपिकाओं से हट करके बांसुरी से बंध गया है। इसलिए बेचारी गोपिकाएं जो हैं परेशान हैं, संतप्त हैं, दुखी हैं, पीड़ित हैं, और क्या करती हैं, ये वियोग जनित ताप का अनुभव करती हैं। समझ में आ गया भाई? ये देखिए मीनिंग है, राखे अंग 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 पर मोहित कर लिया है, और है बंधो राग की डोर, प्रेम की रस्सी में बांध लिया है। <clears throat> ठीक है, कहीं पे किसी को कोई भी दिक्कत हो तो बताइए, जल्दी बताइए, फिर आगे चलते हैं। जल्दी बताइए भाई, अगर कहीं पे किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, नहीं फिर हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ।
चलें, क्या हो गया? किसी को चैट वैट बिल्कुल सब बिल्कुल बंद है, क्या बात है? इतना मस्त हो गए हो कि कोई टेक्निकल प्रॉब्लम दिख रही मुझे। चलिए, कह रहे हैं उद्धव मोहि ब्रज बिसरत नाही। ये तो था भाई गोपिकाओं की मनोदशा, अब कृष्ण की भी अपनी मनोदशा है। अगर गोपिकाएं कृष्ण को इतना प्यार करती हैं, इतना चाहती हैं, इतना उनके लिए समर्पित हैं, तो स्वाभाविक रूप से कृष्ण के मन में भी कोई भाव जरूर होगा और होना चाहिए, क्योंकि प्यार जो है एक तरफा नहीं होता, एक तरफ से नहीं होता है। ये चाहत की आग जो है ना, एक तरफ से नहीं जलती है, और जब जलती है तो दोनों तरफ से जलती है और बहुत तगड़ी जलती है ना। तो कह रहे हैं, ये कृष्ण भी कह रहे हैं, कृष्ण जी भी कह रहे हैं अपने सख, सखा, अपने मित्र जो है किससे? उद्धव से। बताते हैं कि हे उद्धव, और उद्धव की एक विशेषता ये भी है बेटा, ध्यान रखिएगा, उद्धव क्या है? वो निर्गुण ब्रह्म के उपासक हैं। निर्गुण, निर्गुण निराकार ब्रह्म के उपासक हैं। हाँ। वो क्या है? निर्गुण निराकार ब्रह्म के उपासक हैं। तो कहते हैं, गोपिकाओं को समझाते हैं, कृष्ण को समझाते हैं, तो क्या कहा कि उद्धव मोहि ब्रज विसरत नाही। हे उद्धव, कृष्ण कहते हैं अपने सखा से, अपने मित्र से, अपने भक्त से, अपने भाई से, सारे संबंध उनसे हैं, सखा भी हैं, मित्र भी हैं, भाई भी हैं और भक्त भी हैं, सारी चीजें हैं। कहते हैं कि मुझे ब्रज की बहुत याद आती है, ब्रज की बहुत याद आती है। ए उद्धव, मुझे ब्रज की बहुत याद आती है। कैसे कैसे कि वृंदावन गोकुल वन उपवन, वो वृंदावन की याद आती है जहां पर जाते थे, घूमते थे, खेलते थे, कदम्ब के वृक्ष थे आदि आदि। और गोकुल, गोकुल माने बछड़े की, बछड़ियों की, गायों की, और वन उपवन जो वहां पर वन में खेलना, बांसुरी बजाना और साथियों के साथ घूमना, जहां अकासुर बकासुर अघासुर पता नहीं कौन कौन से सुर आए ना, उन सबसे मुलाकात हुई, मुक्का मुक्की हुई, वो सारी चीजें।
अपने सखाओं के साथ घूमना, टहलना, आनंद करना और सघन कुंज की छाही और या यमुना के किनारे सुंदर क्या है, लताओं की घनी छाया, शीतल आनंददायक और लताओं की घनी छाया, वो भी मुझे अपने सौंदर्य से, अपनी क्रियाविधि से बिताए गए अपने पल की ओर मेरा मन बरबर बरबस आकर्षित हो जाता है, बरबस आकर्षित हो जाता है। कहते प्रात समय माता यशुमति और नंद देख सुख पावत। और दूसरा दृश्य ये है कि मुझे देख करके मेरे माता पिता को, माँ यशोदा को और नंद बाबा को जो सुख की अनुभूति होती थी, उन्हें जो अच्छा लगता था, वह आज उसकी जब याद आती है तो मन क्या हो जाता है, बेचैन हो जाता है, परेशान हो जाता है, दुखी हो जाता है, संतप्त हो जाता है। और माखन रोटी दही सजायो अतहित साथ खवावत। क्या कर दिया, माखन रोटी पर मक्खन सजाया और उसको बड़े ही प्रेम भाव से, उसको बड़े ही प्रेम भाव से क्या करना, मुझे खिलाना। वो दृश्य, वह चित्र, वह भाव मेरे मन में आज आज भी याद आ रहा है, उसे चाह करके भी मैं भुला नहीं पा रहा हूं। <clears throat> गोपी ग्वाल बाल संग खेलत सब दिन हसत शिरात। गोपियों के साथ खेलना, ग्वाल बालों के संग संग खेलना, उनसे नाराज होना, रूठना, मनाना, लड़ना, झगड़ना, खेलना, हंसना, कूदना आदि जो बचपन की बाल सुलभ क्रियाएं हैं, आदि जो बचपन की बाल सुलभ क्रियाएं हैं, बचपन के बिताए गए पल हैं, वो किसी तरीके से भूल नहीं पा रहा हूं। वो भूलने की कोशिश करता हूं लेकिन भूलता नहीं हूं। कह रहे हैं सूरदास धन धन ब्रजवासी जिनसो हित जदुतात। सूरदास जी कैसे हैं कि ब्रज के निवासी धन्य हैं, वो बहुत सौभाग्यशाली हैं, जिनको चाहने वाले भगवान श्री कृष्ण हैं, जिनका हित चाहने वाले, जिनका कल्याण चाहने वाले, जिन्हें बारंबार याद करने वाले भगवान कृष्ण हैं। ऐसे ब्रज के निवासी, ब्रज के पशु पक्षी, उनके माता पिता, उनके मित्र, उनके सखा आदि जो कुछ भी ब्रज में है, चाहे वो वृक्ष हो, लता हो, नदी हो, पहाड़ हो, पर्वत हो, या जो कुछ भी है जिसे भी भगवान याद किया है, वो बहुत ही भगवान ने याद किया है, वो बहुत ही सम्मानित हैं, बहुत ही गौरवशाली हैं, बहुत ही भाग्यशाली हैं और बहुत ही कल्याणकारी हैं। ठीक है भाई, समझ में आ रहा है? किसी को कहीं पे कोई दिक्कत हो तो बताइए।
कहीं पर किसी को कोई दिक्कत हो तो बताइए, जल्दी से बताइए। किसी को कहीं पे कोई दिक्कत है भाई? चलते हैं आगे। ये मीनिंग है बेटा। चलें भाई आगे। ये लीजिए। अब उद्धव भाई, चूंकि मैंने आपको बताया अभी कि उद्धव जो है निर्गुण निराकार ब्रह्म के उपासक और श्री कृष्ण के भक्त, उनके भाई, उनके सखा। और सबसे बड़ी बात यह है कि निर्गुण निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे और उनको ये पूरी तरह से उनके मन में ये भाव था कि जिसे भी मैं चाहूं अपने ज्ञान के प्रभाव से, ज्ञान के प्रभाव से क्या कर दूं, उसे संसार से विरक्ति प्रदान कर दूं, माने उसे संसार में रहने में अच्छा नहीं लगेगा, उसके बजाय वो क्या करेगा, उसे लगेगा कि संसार से अलग हो जाना, एकाकी जीवन बिताना, अर्थात बाबा बन जाना। उन्हें बाबा बन जाना अच्छा लगेगा। जिन पर वो अपने ज्ञान का अस्त्र चला देंगे, जिसे समझा देंगे, वो निश्चित रूप से समझ जाएगा। फिर क्या कह दिया कि उद्धव गए। उद्धव को जब ये बात, ये अहंकार का भाव जब श्री कृष्ण को पता चला तो उद्धव ने कहा, रुको भाई, आप चले जाओ कहाँ, आप चले जाओ ब्रज। और ये ब्रज जा करके क्या करना, गोपिकाओं को जो क्या है, जो कृष्ण के, जो कृष्ण के वियोग में पीड़ित हैं, दुखी हैं, रो रही हैं, खा पी नहीं रही हैं, उनको क्या करना है, उनको जो है ज्ञान सिखाना है, कृष्ण के निर्गुण निराकार स्वरूप का ज्ञान कराना है, जिससे उनके मन से विरह और ये संताप जो है दूर हो जाए ना। फिर क्या कर दिए? <clears throat> कह दिया कि उद्धव मन न भय दस बीस, उद्धव गए, गोपिकाओं को बहुत समझाने की कोशिश की और समझाया भी। समझाने के बाद एक प्रत्युत्तर आता है ना, जैसे हम पढ़ा करके पूछते हैं कि समझ में आया कि नहीं समझ में आया, तो उसी तरह से पहले उद्धव ने पूरे मन से समझाया, खूब टाइम दिया, गोपिकाओं को भांति भांति तरह तरह से पूरे ज्ञान का प्रयोग करके समझाया, और बाद में पूरी बात सुनने के बाद गोपिकाओं ने जो उत्तर दिया वो उसका जो है इसमें वर्णन किया गया है। करें उद्धव मन न भय दस बीस, हमारा मन जो है, मन जो है वो हृदय जो है वो क्या है, वो एक ही है, वो कोई दस बीस नहीं है कि एक कृष्ण के सगुण साकार की उपासना करे, एक कृष्ण के सगुण साकार की उपासना करे, एक कृष्ण के निर्गुण निराकार की उपासना करे, ऐसा नहीं है। हमारे पास तो एक ही मन है, एक ही हृदय है, एक ही आत्मा है। हमारे पास तो एक ही मन है, एक ही हृदय है, एक ही आत्मा है, एक ही भाव है। फिर क्या कह रहे हैं, एक हुतो सो गयो श्याम संग को अवराध है ईस। कहते एक हमारे पास मन था भाई, वो तो कृष्ण के साथ चला गया है, हमारे प्रियतम के साथ चला गया है, वो मन तो प्रियतम को समर्पित हो गया है। अब कौन आपके निर्गुण निराकार ब्रह्म की उपासना करे। भाई मन एक वो चला गया, मन एक वो चला गया। अब आप कितनी भी अच्छी बात बताइए, कितनी भी ज्ञान की बात बताइए, वो हमारे लिए उसका कोई महत्व नहीं है। उसके लिए हमारे, हमारे मन में कोई स्थान बचा ही नहीं है कि जिसको हम सीख सकें, स्वीकार कर सकें, ग्रहण कर सकें, अपना सकें। अब वैसी स्थिति नहीं रही है। कहते हैं इंद्रिय शिथिल भई केशव बिन, कह रहे हैं, और कृष्ण के बिना, कृष्ण के वियोग में, कृष्ण के वियोग में और हमारी जो मानसिक स्थिति है वो बहुत ही विचित्र हो गई है। कह रहे हैं कृष्ण के चले जाने से हमारी इंद्रियां भी, हमारा मन भी ये हमारी पांच इंद्रियां जो प्रमुख हैं, आंख, नाक, कान और त्वच, ये जो है काम नहीं कर रही हैं। क्या देखना चाहती हैं, क्या सुनना चाहती हैं, हमारे अधीन नहीं रह गई हैं। और ज्यों ज्यों देही बिन शीस, जिस प्रकार से बिना सर के धड़ का कोई महत्व नहीं होता है, कोई उसकी कीमत नहीं होती है, उसी प्रकार से जो हमारा ज्ञान था, जो हमारी बुद्धि थी, जो हमारी इंद्रियां थी, वो सब कृष्ण के अधीन हो गई हैं और हमारे पास अब कुछ नहीं बचा है, हमारे पास अब कुछ नहीं बचा है। जिस प्रकार से शरीर क्या होता है, शीश रहित हो जाने पर निरर्थक हो जाता है, बेकार हो जाता है, उसी प्रकार से कृष्ण के चले जाने पर कृष्ण हो गए गोपिकाओं के शीश, और कृष्ण के चले जाने पर गोपिकाओं का आज कोई अस्तित्व, आज कोई वजूद नहीं रह गया है, नहीं दिखाई दे रहा है। अवासा लाग रहा तन श्वासा, जीव ही कोटि बरीस। केवल हमारे मन में एक आशा है कि कृष्ण आएंगे, फिर से मुलाकात होगी। हम इसीलिए करोड़ों वर्ष तक क्या करेंगे भाई, करोड़ों वर्ष तक हम क्या करेंगे, जीवित रहेंगे। हम करोड़ों वर्ष तक केवल कृष्ण के इंतजार में जीवित रहेंगे, बाकी अब हमारे जीवन का कोई मतलब नहीं रह गया है। जब कृष्ण आएंगे उनसे संपर्क होगा, जब कृष्ण आएंगे उनसे संपर्क होगा, तब हमारे मन के भाव कुछ जागेंगे। और कृष्ण के चले जाने के बाद तो हम लोग कैसे हैं, बिल्कुल शून्य की तरह हैं। इंद्रियां हमारे बस में नहीं हैं, मन हमारे बस में नहीं है, हमारा जीवन निरर्थक है। अरे भाई, जब यही सोच लीजिए कि बिना सिर के धड़ है तो कोई कीमत क्या है, कोई महत्व क्या है, कोई क्रियाशीलता कहां से हो सकती है। फिर कह रहे हैं, और तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईश, तुम तो कृष्ण के मित्र हो, तुम तो कृष्ण के मित्र हो। भाई तुम्हारे पास तो कृष्ण है, हमारे पास तो कुछ नहीं है, कृष्ण ही थे और वो भी चले गए। कहते हैं तुम्हारे पास क्या है, तुम तो कृष्ण के मित्र हो और उसके साथ योग साधना के जानकार हो। तुम्हारे पास तुम्हारा ज्ञान भी है, कृष्ण भी हैं और तुम भी हो, ब्रह्म ज्ञानी हो, उनके भाई हो, तुम्हारे पास तो बहुत सारी चीजें हैं भाई। और कहते हैं सूर हमारे नंद नंदन बिन और नहीं जगदीश। सूरदास जी कहते हैं कि गोपिकाएं कहती हैं कि हे उद्धव, हमारे तो केवल एक ही आराध्य हैं, एक ही इष्ट हैं, एक ही ईश्वर हैं, एक ही मेरे प्रेमी हैं, एक ही मेरे सब कुछ हैं। वही मेरे कृष्ण जो है ना, मेरे सब कुछ हैं भाई। अगर उनके उनके अभाव में हम लोगों का जीवन ही निरर्थक हो जाएगा। और आपके लिए आपके लिए तो बहुत कुछ है। आप तो संसार में और किसी आधार पर अपने जीवन को धारण कर सकते हैं, जी सकते हैं, मनन कर सकते हैं, अपना जीवन अच्छी प्रकार से चला सकते हैं, लेकिन हमारा जीवन तो पूरी तरह से कृष्ण पर अवलंबित है, कृष्ण पर टिका हुआ है। अगर हम कृष्ण को छोड़ देंगे तो हमारा जीवन ही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। इसलिए हमारे जीवन के आधार तो कृष्ण हैं। इसलिए भैया हमारे लिए तो वही अच्छे हैं। अब तुम अपना ये निर्गुण ब्रह्म का ज्ञान वगैरह लेकर के यहाँ से चले जाओ, वो हमारे लिए अभीष्ट नहीं है, कल्याणकारी नहीं है, हितकारी नहीं है, सुखदायक नहीं है। हमारे लिए तो केवल कृष्ण ही सुखदायक हैं। ठीक है भाई, समझ में आ रहा है? किसी को कहीं पे कोई दिक्कत है तो बताइए, पूछिए। किसी को कहीं पर कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, <clears throat> जल्दी बोलिए, जल्दी बताइए। अच्छी बात है, समझ में आना चाहिए। जहां पे ना समझ में आए वहां पे बताइए, समझ में तो आना ही चाहिए। अगर कहीं पे प्रॉब्लम हो रही है। अच्छा, फिफ्थ लाइन, पांचवी लाइन बेटा मैं फिर से बता रहा हूं, देखिएगा। पांचवी लाइन एक दो तीन चार पांच ये है, यही है ना। पांचवी लाइन आपके सामने आ गई है। कह रहे हैं कि आशा लाग रहा तन श्वासा। आशा क्या करती है बेटा? जीवन का आधार होता है। आशा जो है बहुत बड़ी चीज है। आशा से प्रेरित होकर के, आशा से प्रेरित होकर के, आशा से ऊर्जा मिलती है, और जब ऊर्जा मिलती है तो कर्मशीलता बढ़ती है। आशा है कि अच्छा नंबर आएगा, आशा है कि ऐसा हो जाएगा, और उसी आशा से आशा है कि नौकरी मिल जाएगी, इसी आशा की चाहत से, इसी आशा को कार्य रूप में परिणत करने में मनुष्य पूरी ऊर्जा लगा देता है, पूरी शक्ति लगा देता है, पूरा सामर्थ्य लगा देता है, और लगाना भी चाहिए। और आशा ही जीवन का आधार है, आशा ही जीवन जीने की कला है, आशा ही जीवन को गतिशीलता प्रदान करता है, आशा ही मनुष्य को क्रियाशील बनाती है। तो इसी तरह से गोपिकाएं कहती हैं कि आशा लाग रहा थी तन श्वासा, मुझे आशा है कि कृष्ण आएंगे, कृष्ण आएंगे, इसलिए मैं जीवित हूं, नहीं तो क्या होता, नैनी पुल से कूद जाती आजकल। मुझे इंतजार है, मुझे प्रतीक्षा है कि वो जरूर आएंगे, और उनकी प्रतीक्षा, उनकी प्रतीक्षा मैं क्या करूंगी, करोड़ों वर्ष तक। अभी इतना हल्के में मत लो कि जो वियोग है, वियोग से पीड़ित होकर के मैं प्राणांत कर लूंगी, तो ऐसी बात नहीं है। करोड़ों वर्षों तक मैं उनका इंतजार करूंगी, और जब तक वो नहीं आएंगे, जब तक नहीं आएंगे तब तक उनकी प्रतीक्षा करूंगी, क्योंकि मुझे आशा है कि वो निश्चित रूप से आएंगे, मिलेंगे, मेरे वियोग जनित ताप का अंत होगा, ये ऐसी ही परिस्थितियां नहीं रहेंगी। हे उद्धव, तुम परेशान मत हो, हम करोड़ों वर्ष तक उनकी प्रतीक्षा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उनको छोड़ करके निर्गुण ब्रह्म को, निर्गुण ब्रह्म को अपनाने के लिए तुम्हारे ज्ञान के अनुसार अपने आचरण को, अपने कार्य को, अपने भक्ति को, अपनी मानसिकता को बदलने के लिए तैयार नहीं हैं। अब बताइए, अब कहां नहीं आ रहा है, अब कहां पे नहीं आ रहा भाई बताओ? अब तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप लोगों ने जो पूछा वो हमने बता दिया, और अगर आप सब कुछ क्लियर हो गया तो फिर क्लास को आगे बढ़ाया जाएगा। अगर सब कुछ ठीक हो गया है तो फिर क्या किया जाए? चलिए भाई, चलिए फिर आज की क्लास के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से पढ़ते रहिए, पूछते रहिए, बताते रहिए, जहाँ पे जो प्रॉब्लम हो उसको ज़रूर बताइए। और हम लोग आपकी प्रॉब्लम को जब दूर करते हैं तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है कि बच्चे जो पूछते हैं उनसे उनकी ज़रूरतें पूरी होती जाती हैं। ठीक है, क्लास को अब ख़त्म किया जाए। अगर आप लोग ठीक है बेटा, चलिए भाई चलिए।